Hi everyone, hope you are doing well. Last week हमने three candle strategy from our subscriber mister D का strategy टेस्ट किया था अपने चैनल पे। अगर आपने अब तक वो वीडियो नहीं देखा है तो इस वीडियो का तो जरूर चेकआउट करना। So in this video we will see another strategy. Credit for the strategy goes to Ayush Thakur, who has a YouTube channel with over 100k subscribers. आप उनका चैनल देख सकते हो स्क्रीन पे। हमारे भी चैनल पे बहुत जल्दी 15k होने वाले हैं। सो, अगर आप में से कोई है जिसने अब तक हमें सब्सक्राइब नहीं किया है और हमारा कंटेंट भी अच्छा लग रहा है, तो भाई क्या कर रहे हो, जल्दी सब्सक्राइब कर दो। उम्मीद कर रहा हूँ कि ये ईयर खत्म होने से पहले आप 15k पहुंचा दोगे, पहुंचाओगे ना। So today's video is part of our famous YouTuber free strategy series where we test strategies provided by your favourite YouTubers and backtest those strategies and calculate the real win rate. So today we are going to backtest another famous strategy which is VWAP plus price action strategy. Screen पे आपको वीडियो दिख रहा होगा। This strategy is again one of the most requested strategy on our channel. इसमें बहुत सारी चीज़ें हैं, हम उसके बारे में आगे बात करेंगे। But first VWAP plus price action strategy के ऊपर दो strategy है उन्होंने अपने चैनल पे डाला है। एक नॉर्मल वाला है और एक advance VWAP plus price action strategy है। इन्होंने एक वीडियो नॉर्मल पे बनाया है और दो वीडियो एडवांस पे बनाया है, और ये भी बोला है कि एडवांस बहुत सारे लॉसेस को कम करता है जो आपको normal VWAP plus price action strategy use करने पे हो सकता है। हम ये वीडियो में नॉर्मल वाले को टेस्ट करेंगे और इसके नेक्स्ट वीडियो में एडवांस का परफॉर्मेंस देखेंगे और कंपेयर करेंगे कि कैसे काम करता है। So as the name suggest, this is a indicator plus price action based strategy. इसमें उनका Gap अप थियरी को vwap के साथ उन्होंने कंबाइन करके ये ट्रेडिंग strategy बनाया है। ये जो नॉर्मल वाला वीडियो है उसमें ट्रेंड आइडेंटिफिकेशन वो विजुअली करते हैं, और एडवांस वाला जो वीडियो बनाया है उसमें सिंपल रखने के लिए 200 पीरियड मूविंग एवरेज को यूज किया है। So similarly I would also use 200 EMA to identify the trend, जिससे strategy ऑब्जेक्टिव रह सके, सब्जेक्टिव ना हो। ये वाला वीडियो में उन्होंने सिर्फ Nifty में टेस्ट किया है and for some reason advance वाले strategy को Banknifty में टेस्ट किया है। हम इसे दोनों में टेस्ट करेंगे और आपको रिजल्ट्स दिखाएंगे। सिंस ये एक इंडेक्स strategy है तो आप जानते हो हम इंडेक्स वाली स्ट्रेटजीज को फ्यूचर्स के लिए टेस्ट करते हैं और वो रिजल्ट्स देख के आप आइडिया लगा सकते हो कि ये strategy ऑप्शन में कैसे काम करेगा। तो इंट्रो के बाद हम strategy पे चलते हैं, जहां हम VWAP plus price action strategy from Ayush Thakur को टोटल 100 टाइम्स टेस्ट करेंगे Nifty और Banknifty में और चेक करेंगे कि कैसे काम करता है। So hi everyone, this is Praneet from Trader Insight. Let's start the video. First we will open trading view और Nifty और Banknifty प्लॉट करेंगे। सिंपली इधर ऊपर क्लिक करके Nifty या Banknifty सर्च करो और वो मिल जाएगा। अब टाइम फ्रेम को 5 मिनट्स कर देंगे। अब ऊपर इंडिकेटर्स में जाके vwap ऐड कर देंगे। सिंपली ऊपर इंडिकेटर्स में vwap सर्च करो, वो एक फुल फॉर्म वाला आएगा, उसको ऐड कर दो। फिर सेटिंग्स में जाके बैंड मल्टीप्लायर को अनटिक कर दो और ओके कर दो। इसके बाद ऊपर इंडिकेटर्स में जाके एक Gap डिटेक्टर सर्च करो तो ये बिटकॉइन जीसस वाला इंडिकेटर आएगा, इसको आप सिंपली ऐड कर दो।
अभी इसके सेटिंग्स में Nifty के लिए आपको पिप्स को 80 रखना है और Banknifty के केस में इसको 160 रखना है। रीजन बीइंग उन्होंने अपनी वीडियो में बोला है जो भी Gap अप और Gap डाउन रहेगा ना वो एक डिसेंट होना चाहिए। और उनके वीडियोस में देखा तो मैं मेरे को दिखा कि मिनिमम फोर्टी पॉइंट्स था Nifty के केस में और Banknifty के केस में 80 पॉइंट्स था। अभी स्क्रीन में आपको Nifty दिख रहा है, सो हम 80 करेंगे सेटिंग्स में। इतना समझो, Nifty या Banknifty कुछ भी हो उसका एक पॉइंट इस इंडिकेटर के लिए टू पिप्स है, so forty points is equal to eighty pips. और लास्ट हम मूविंग एवरेज ऐड करेंगे। सिंपली ऊपर इंडिकेटर्स में मूविंग एवरेज सर्च करेंगे और ये वाला बिल्ट इन वाला आ जाएगा, इसको ऐड कर देंगे। अब इसके सेटिंग्स में लेंथ को 200 करेंगे और स्टाइल में जाके कलर को वाइट और थिकनेस को एज यूजुअल बढ़ा देंगे और सेटअप रेडी। चलिए रूल्स फॉर बाय एंट्री देखते हैं। First rule, previous day close should be about 200 EMA। इसे ये समझता है कि बाइंग ट्रेंड चल रहा है कि सेलिंग ट्रेंड चल रहा है। अगर प्राइस 200 EMA के ऊपर रहेगा तो हमें समझना है कि बाइंग ट्रेंड चल रहा है। फिर second condition, it should be a gap down. So जो करंट डे ओपन है वो Gap डाउन होना चाहिए। उसके बाद price should close above the VWAP, making a good green candle. जब भी ये ऊपर के दो कंडीशन सेटिस्फाई होगा ना, और जब प्राइस पहली बार उस दिन का VWAP के ऊपर क्लोज हो जाएगा, तो हम उस कैंडल को ट्रिगर कैंडल क्लोज करेंगे। मेक श्योर कि आप पहला कैंडल को इग्नोर या फिर उसको कंसीडर मत करो फॉर ट्रिगर कैंडल, क्योंकि वो VWAP को टच करके ही रहता है हमेशा। And last condition would be your entry should be before 12। Entry would be at the close of the green candle, stop loss previous swing low, और Nifty के केस में मैक्स 60 पॉइंट और Banknifty के केस में max 120 point. Target 2 times the risk. इसमें एक और चीज़ है, you can only take one re entry per day, so max trade would be 2 trade in a day. Rule simple लग रहा है ना? चलिए Banknifty में एग्जांपल देखते हैं। यहाँ देखिए, प्रीवियस डे का क्लोजिंग 200 मूविंग एवरेज के ऊपर है और यहाँ पर एक Gap डाउन हुआ है और प्राइस ने पहली बार VWAP के ऊपर क्लोजिंग दिया है, making a good green candle. So हम इसके क्लोज पे एंट्री लेंगे। Stop loss would be previous swing low and target 2 times the risk. And this unfortunately resulted in a loss. But फिर कुछ टाइम बाद आप देख सकते हो प्राइस वापस VWAP के ऊपर क्लोजिंग दिया है and this closing was before 12। So हम इस पर री एंट्री लेंगे। So entry would be at the close of the candle, stop loss would be previous swing low, but previous swing low 120 points के ऊपर है, सो हम मैक्स स्टॉप लॉस 120 पॉइंट्स रखेंगे और target 2 times the risk. And this resulted in a win. I hope strategy clear है। Before seeing sell rules, I would like to give a shout out to Chart Prime, who are also today's video sponsor. जिनको नहीं पता, Chart Prime is a custom indicator service. ये बाकी सब इंडिकेटर सर्विस जैसे आपको सिर्फ बाई या सेल के टिप्स देने वाले सर्विसेज नहीं है। इनका गोल उन ट्रेडर पे फोकस्ड है जो अपने ट्रेडिंग करियर के मामले में सीरियस है और इनके टूल्स को एडिशनल कंफर्मेशन की तरह अपने एनालिसिस में यूज़ करेंगे। इनकी एक स्ट्रॉन्ग ट्रेडिंग कम्युनिटी भी है Discord पे, जहां ये लोग ट्रेड आइडियाज़ पोस्ट करते रहते हैं और नए सेटअप्स भी पोस्ट करते हैं।
इनके इंडिकेटर्स में आपको काम के और ज़्यादा एक्यूरेट सिग्नल्स मिलते हैं बाकी के ट्रेडिंग सर्विसेज के कंपैरिजन में। रेट भी बाकी सर्विस प्रोवाइडर के कंपैरिजन में ऑलमोस्ट हाफ ही है, जिसमें ये आपको सिक्स इंडिकेटर्स प्रोवाइड करते हैं with twenty different unique confluence point जो आप अपने एनालिसिस में यूज़ कर सकते हो। Obviously this is not for everyone और मैं आपको गारंटी भी नहीं दे सकता हूँ कि ये आपको हमेशा पैसा बना के देगा, बट इतना तो हम भी जानते हैं कि हम ट्रेडर्स हैं और हम प्रोबेबिलिटी पे विश्वास करते हैं। So I would advise to take their one month subscription and try out their product yourself. और जितने एक्सपेरिमेंटेशन है, Backtesting करना है कर लो, अगर आपको सही लगता है तो ही कंटिन्यू करो, वरना मत करना, कौन फोर्स कर। डिस्क्रिप्शन में मेरा लिंक रहेगा इनसाइट करके, अगर आपने ये यूज़ किया तो आपको एडिशनल ट्वेंटी परसेंट ऑफ मिल जाएगा, जिससे आपको इफेक्टिवली प्रोडक्ट और सस्ते में मिल रहा है। So if you find this interesting then make sure to check them out. चलिए अब रूल्स फॉर सेल एंट्री भी देख लेते हैं। सेम बाय का ऑपोजिट ही है। Previous day close should be below 200 MA। इससे हमें ये समझ रहा है कि आज का ट्रेंड सेलिंग है। Current day should be a gap up, फिर price should close below a VWAP making a good red candle. जब भी ये अबव दो कंडीशन सेटिस्फाई होगा ना, तो जैसे ही प्राइस पहली बार उस दिन VWAP के नीचे क्लोजिंग करेगा तो हमारे लिए वो कैंडल एक ट्रिगर कैंडल बन जाएगा। इसमें भी मेक श्योर कि फर्स्ट कैंडल को आप इग्नोर करो और आपकी entry should be before twelve. Entry would be at the close of the red candle, stop loss previous swing high और max sixty points in case of Nifty and one twenty points in case of Banknifty and target two times the risk. इसमें भी you can take only one re entry per day, that is max trade is two trade per day. Rule simple लग रहा है ना? चलिए इसका भी Banknifty में एग्जाम्पल देखते हैं। यहाँ देखिए प्रीवियस डे का क्लोजिंग 200 मूविंग एवरेज के नीचे है और यहाँ एक Gap अप हुआ है और प्राइस इधर पहली बार VWAP के नीचे क्लोजिंग दे रहा है, making a good red candle. So हम इसके क्लोज पे एंट्री लेंगे, stop loss previous swing high के ऊपर रखेंगे which is less than 120 points and target two times the risk and this resulted in a win. चलिए आई होप strategy क्लियर है, आप उनका वीडियो देख सकते हो आपको थोड़ा क्लैरिटी के लिए। तो इस strategy को हम चलिए हंड्रेड टाइम्स टेस्ट करते हैं और इसका असली विन रेट चेक करते हैं। I let you know the full result after the test. चलिए रिजल्ट देखते हैं। So the test are over. जैसे आप देख सकते हो total number of trade was hundred, उसमें से forty seven are win and fifty three was loss. So win rate हुआ forty seven percent. Total gain in an account was fifty one point three zero percent and max drawdown is minus eight point five three percent. Continuous win in a row is five and continuous lose in a row is seven. Total duration of the test was seven point four nine five months. Before going further, there are few things that we need to discuss. आप जानते हो जो भी strategy मैं अपने चैनल पे दिखाता हूँ ना, मैं ये इंटेंशन से बनाता हूँ कि आप उसको खुद टेस्ट करो, but unfortunately this is one of those strategies मैं जितना भी जुगाड़ लगाने का ट्राई करूँ आप नहीं कर पाओगे, क्योंकि most of you are using TradingView free account और आपको पता ही होगा कि ट्रेडिंग व्यू फ्री अकाउंट में आपको सिर्फ 5000 बार्स तक का डेटा मिलता है। बट 5 मिनट्स टाइम फ्रेम में जब आप टेस्ट करोगे ना तो आपको सिर्फ गिन के 18 ट्रेड मिलेंगे Nifty में, और Banknifty में भी सेम वही रेंज में रहेगा, 18 से 20 के रेंज में ही रहेगा। That is like 3 months data. But इसका आप कुछ नहीं कर सकते क्योंकि फ्री में अकाउंट में वो लोग इतना ही देता है। बट इतना कम डेटा Backtesting के लिए इनफ नहीं है। आप में से कुछ लोग सोच रहे होंगे कोई बात नहीं, ज़ीरोधा में ट्राई करते हैं, बट अनफॉर्चुनेटली VWAP ज़ीरोधा में, ज़ीरोधा के स्पॉट chart में नहीं चलता है क्योंकि उसमें वॉल्यूम्स नहीं है। ज़ीरोधा ने ट्रेडिंग व्यू जैसा अपने स्पॉट chart में वॉल्यूम इंटीग्रेट नहीं किया है। आपको सिर्फ VWAP तभी देख सकते हो जब आप फ्यूचर्स का chart देख रहे हो, और फ्यूचर्स का chart भी आपको सिर्फ एक महीने का ही मिलता है। सो इसलिए अनफॉर्चुनेटली आप इस strategy को कंप्लीटली टेस्ट नहीं कर सकते बिना प्रीमियम अकाउंट हुए। उसमें भी आपको प्रो या प्रो प्लस अकाउंट जो है ना उसमें भी नहीं होगा, क्योंकि उसमें भी आपको सिर्फ 10,000 बार्स तक का ही डेटा मिलता है। आपको स्पेसिफिकली प्रीमियम लेना पड़ेगा जिसमें आपको 20,000 बार्स तक का डेटा मिलता है। एक्चुअली बोलूँ तो आपको प्रीमियम अकाउंट से भी काम नहीं बनेगा, क्योंकि आप स्क्रीन पे देख सकते हो ये एक्सेल शीट में आपको प्रीमियम अकाउंट में भी मैक्स 83 ट्रेड मिलता है अगर आप सिर्फ Nifty में टेस्ट करते हो, और Banknifty में टेस्ट करते हो तो आपको मैक्स 89 ट्रेड मिलता है। 100 टेस्ट भी आपका पूरा नहीं होता है। सो, कभी इसके लिए क्या कर सकते हो I don't know. अभी आप जैसे ही आप, अगर अपन ये चार्ट्स देख रहे हैं, अगर अपन ये Nifty और Banknifty का रिजल्ट्स देख रहे हैं तो आप यहाँ देख सकते हो Nifty के केस में रिजल्ट्स अच्छा नहीं है। 2022 के स्टार्ट में इसमें काफ़ी ड्रॉडाउन था। Compare to Nifty, Banknifty ने बहुत अच्छा परफॉर्म किया है इस strategy में लास्ट 1 ईयर में, और ये दोनों का कंबाइंड रिजल्ट भी है 172 ट्रेड्स। आप ये देख के डिसीजन ले सकते हो कि strategy कैसा है। Anyways, kudos to mister Ayush Thakur for sharing this strategy with us. As always, जैसे मैं बोलता हूँ, सीधा मेरी बात या किसी की भी बात आपको ब्लाइंडली ट्रस्ट नहीं करना है। हर strategy को आपको पहले खुद टेस्ट करना है और फिर डिसाइड करना है कि strategy कैसे काम करता है, जो इस केस में थोड़ा मुश्किल है, बट क्या करें। I will add this strategy in the Google sheet, link in the description, and the combined 100 test one takes the fourth position in the list. You can check the list and review or rewatch any specific strategy you like. So guys, if you like this video, please support us by subscribing to the channel and hitting the bell notification, and do like the video and share the video. And make sure to check Chart Prime from below link. अगर आपने मेरा कोड यूज़ किया इनसाइट्स तो आपको 20% ऑफ भी मिल जाएगा। और अगर आप हमको सपोर्ट करना चाहते हो तो आपको UPI ID screen पे दिख रहा होगा। और अगर आपके पास डीमैट अकाउंट नहीं है तो मैं नीचे ज़ीरोधा का लिंक भी डाल दूंगा, आप वहाँ से अकाउंट बना के चैनल की थोड़ी हेल्प कर सकते हो। और अगर आपको ये वाली Backtesting sheet चाहिए तो इसे मैंने ऑलरेडी शेयर किया है अपने चैनल पे, आपको एक वीडियो सजेस्ट हो रहा रहेगा या फिर स्क्रीन पे दिख रहा होगा, ये वीडियो को आप चेकआउट कर सकते हो, आपको मिल जाएगा। प्लीज़ कमेंट में आपके फीडबैक दीजिए और कौन सी strategy आप चाहते हैं कि हम बैक टेस्ट करें अपने फ्यूचर वीडियोस में, ये भी ज़रूर बताना। आप हमारे चैनल के प्लेलिस्ट देख सकते हो और दूसरी स्ट्रेटजीज के वीडियोस भी देख सकते हो। All the social media links will be in the description. Please follow us and show your support. More awesome contents are on the way, so see you next time.